हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपनी चैनल के ऊपर, जहाँ पे आने से पहले लोग क्या कहते हैं, बचाओ बचाओ सर डर लग रहा है, सेमेस्टर वन में डर लग रहा है। लेकिन यहाँ आने के बाद लोग सीधा बोलते बाबा जी के साथ योयो के साथ मचाओ मचाओ। मैथ्स की कहानी इस चैनल के ऊपर ऑलरेडी शुरू हो चुकी है, पार्शियल डेरिवेटिव कंप्लीट होने जा रहा है, नेक्स्ट सेशन ऑनवर्ड सक्सेसिव की कहानी शुरू करेंगे। उसके साथ साथ बी डबल ई और फिजिक्स की कहानी अपने दूसरे चैनल के ऊपर शुरू हुआ है जिसका नाम है fadu engineer. जाने का फटाफट लाल वाला बटन अभी के अभी बैठ जाना चाहिए आप लोग, उसके साथ साथ मोहब्बत से लाइक करना चाहिए और दिल खोल के, कैसे दिल खोल के दोस्तों के साथ शेयर करिए, क्योंकि आप सिर्फ दोस्त को आगे नहीं बढ़ा रहे हो, इससे आप पूरे देश को आगे बढ़ा रहे हो यार। एक इंजीनियर, अगर हर एक ने अपने एक इंजीनियर को भी शेयर कर दिया ना जनाब, सोचो देश कहाँ चला जाएगा अपना कॉन्सेप्चुअली। इसी मिशन और विजन को लेकर अपने इस चैनल को आगे बढ़ा रहे हैं, उतनी ही जोश जुनून और ताकत के साथ। पार्शियल डेरिवेटिव के पिछले तीन से चार सेशंस हमने मचा दिया, कॉन्सेप्चुअली न्यूमेरिकल्स को सॉल्व किया। आज एक और खतरनाक वाला न्यूमेरिकल आपके सामने रखने जा रहा हूं, ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर। चलिए, if z is equal to u comma v and u is equal to x cos theta y sin theta, v is equal to x sin theta y cos theta. आहा हा हा, और थीटा दिया हुआ है कांस्टेंट, ठीक है ना, तो थीटा कोई फंक्शन नहीं है। सबसे पहले पढ़ लो, z is a function of u and v, z is a function of u and v, and u and v is a function of x and y, u and v is a function of x and y. ध्यान से देखना यार। और मुझे पूछा क्या है, मुझे पूछा है डेबा z बाय डेबा x, क्या z से x तक जाने का डायरेक्ट रास्ता मेरे पास है क्या? नहीं, नहीं है। लेकिन z से x तक जाने के लिए मुझे एक तो u से गुजरना पड़ेगा या फिर v की तरफ से जाना पड़ेगा। अभी आपको नहीं पता कि u वाला रास्ता सही है या v वाला रास्ता सही है, मैं दोनों रास्ते आजमाऊंगा, बीच में साइन पॉजिटिव डाल दूंगा। ये चीज आप जैसे वैसे रखोगे, क्योंकि you don't know whether z is a f of u comma v, लेकिन फंक्शन है जनाब, लेकिन कौन सा है, ट्रिग्नोमेट्रिक है, लॉगरिथमिक है, एक्सपोनेंशियल है या अलजेब्रिक है, आपको नहीं पता। इसलिए ये चीज को और ये चीज को जैसे है वैसे ठोक के आपको रखना पड़ेगा। चलिए शुरुआत करते, शुरुआत करते। सबसे पहले u क्या दिया हुआ है, x cos of theta minus y sin of theta, खतरनाक।
इसको कर लेते हैं आराम से, डेबा u by डेबा x है ना, विथ रिस्पेक्ट टू x करते हैं तो ये x का डेरिवेटिव हो जाएगा cos theta, ये टर्म पूरा का पूरा जीरो। क्यों जीरो? क्योंकि y sin theta है ना यार, उसमें x दिख रहा है क्या आपको? नहीं दिख रहा है, बात खत्म। नेक्स्ट वन डेबा u by डेबा y करते हैं तो माइनस ऑफ साइन थीटा, क्योंकि अब x वाला टर्म जीरो हो जाएगा और y का डेरिवेटिव वन करके माइनस साइन थीटा हो जाएगा। ऑल्सो अब v वाला लेते हैं, v, v is equal to क्या है, x sin theta plus y cos of theta, समझ रहे हो? देयरफॉर डेबा v by डेबा x क्या बनेगा, चलिए sin theta बनेगा एंड डेबा v by डेबा y क्या बनेगा, cos theta बनेगा, क्योंकि ये पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा, y का डेरिवेटिव वन बनेगा, one into cos is simply cos. मेरे पास चारों डेरिवेटिव अवेलेबल हो चुके हैं। अब मैं जा रहा हूं मेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की तरफ, है ना, सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, ध्यान से सुनना जनाब, एवरीबडी एवरीबडी चेक कर लो। डेबा z बाय डेबा x, मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, डेबा z बाय डेबा u की तरफ गया एंड टू डेबा u by डेबा x की तरफ गया, या फिर मेरे पास एक और ऑप्शन है, डेबा z बाय डेबा v के पास गया और फिर v से x के पास गया, समझ रहे हो? दोनों ऑप्शंस को मुझे यहाँ पे कंसीडर करना पड़ेगा। सर क्या फर्क है पिछले वाले क्वेश्चंस और ये वाले क्वेश्चन के अंदर? पिछले वाले क्वेश्चन में z was a single handedly, मेरा वर्ड याद रखना, come on everybody, z was a single handedly function of something, लेकिन यहाँ पे z खुद दो हैंडेडली, टू हैंडेडली फंक्शन है एंड वो टू वापस कोई दो और के फंक्शन है, तो बात थोड़ी अलग हो गई ना यार, इक्वेशन मेरा थोड़ा अलग हो गया, ठीक है। चलिए इधर सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो डेबा z बाय डेबा u तो मुझे नहीं पता, लेकिन डेबा u बाय डेबा x मेरे पास है, that is cos theta plus डेबा z by डेबा v as it is and डेबा v by डेबा x that is sin theta. तो मैंने इनको यहाँ पे रख दिया है, this is gonna to be डेबा z बाय डेबा x। समझ रहे हो मेरी बात? हाँ समझ गया, समझ गया बाबा जी, समझ गया। अब ये जो डेबा z बाय डेबा x है, इसको मल्टीप्लाई किसके साथ करना है? प्रूव दैट में देखो किसके साथ करना है, x के साथ करना है ना यार, तो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। चलिए आराम से मोहब्बत से, therefore multiplying above equation by x, x से मल्टीप्लाई करते, देयरफॉर यहाँ पे क्या मिलेगा, x into डेबा z by डेबा x which is gonna to be, check कर लो, x cos theta डेबा z by डेबा u plus x sin theta डेबा z by डेबा v. Are you getting my point? Absolutely getting your point, sir. So this is going to be your equation number 1. This is going to be your equation number 1. अब थोड़ा ध्यान से, ये विथ रिस्पेक्ट टू x किया ना, आप बोलोगे sir with respect to y भी तो करना चाहिए। जी हाँ, नाउ अब ध्यान से, नाउ चेक कर लो, अब मोहब्बत से करेंगे, डेबा z बाय डेबा y करते हैं, y की तरफ जाना है तो डेबा z बाय डेबा u की तरफ गया और u फिर कहाँ गया, y की तरफ, प्लस डेबा z बाय डेबा v गया और फिर v कहाँ पे गया, वापस से y की तरफ गया। बस अब वैल्यूज को पुटअप करना है, काम को खत्म कर देना है। Therefore डेबा z by डेबा y is equal to, चलिए यहाँ पे डेबा z by डेबा u as it is, और डेबा u by डेबा y कितना था, डेबा u by डेबा y कितना था मेरे पास, कर लिया था, माइनस साइन थीटा है, बस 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 खत्म खत्म खत्म। तो इसको माइनस साइन थीटा करा लेंगे, ठीक है, प्लस डेबा z बाय डेबा v, चेक कर लो, डेबा v बाय डेबा y कितना है, कोस है ना यार, कोस है, खत्म खत्म खत्म। इसको वापस से मुझे y से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि मेरे गिवन क्वेश्चन में वही बोला गया है, समझ रहे हो। Therefore multiplying, multiplying above equation, equation by y, by y, therefore y into deba z by deba y, which is gonna to be minus of y sin theta into deba z by deba u plus y cos theta into deba z by deba v। खत्म यार, खत्म। बस इन दो इक्वेशंस को आप ऐड कर दीजिए। जब इन दो इक्वेशंस को ऐड करेंगे तो ये और ये कॉमन निकलेगा, x cos theta minus y sin theta मेरा u बन गया, x sin theta plus y cos theta मेरा v बन चुका है, and LHS equal to RHS आ चुका है। बस ये चीज बहुत ध्यान से सीख जाइए कि जो मैंने कलरफुल तरीके से लिखा हुआ है यहाँ पे, ये आपको किसी भी हाल में आना चाहिए। ये यूजुअली यूज होता है अपने पैरामेट्रिक इक्वेशंस में। What do you mean by parametric? जहां पे थीटा होता है, जहां पे टी होता है, कोई ना कोई वेरिएबल आपको कांस्टेंट के तौर पे प्रोवाइड किया जाता है, उसको बोलते हैं पैरामेट्रिक इक्वेशन। ठीक है जी, ये सवाल आपके 6 से 8 मार्क के क्वेश्चंस में जरूर पूछे जाते हैं। इसकी क्वेश्चन बैंक आपको चाहिए, आना पड़ेगा आपको fadu engineer एप्लीकेशन के अंदर आना पड़ेगा, वहां पे फ्री में क्वेश्चन बैंक अवेलेबल है। उसके साथ साथ अपने व्हाट्सएप की बिगेस्ट कम्युनिटी है, उसके अंदर भी आ जाइए, फ्री में अवेलेबल है। और उसके साथ साथ टेलीग्राम चैनल तो सबके लिए, दरबार सबके लिए खुला है, आपको बस वहां पे लिंक को क्लिक करना है। सर कहा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब लोग की लिंक दी हुई है, जाइए ठोक के बाबा जी के दरबार में आइए और मचाने के लिए रेडी हो जाइए। मिलते हैं और भी क्वेश्चंस के साथ और एक नए चैप्टर के साथ नेक्स्ट सेशन के अंदर। तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.